बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम क्लास फाइव। आज हम आप लोगों की एक्सरसाइज करेंगे exercise 2.4। 2.4 में आप करोगे LCM by division method से, ठीक है। exercise 2.3 में आप लोगों ने किया था LCM by prime factorization method. अब exercise 2.4 में आप करोगे LCM by division method. Least common multiple आपने निकालना है कौन से मेथड से, डिवीजन मेथड से, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन देखिए, क्वेश्चन नंबर वन है आपके पास टेन, ट्वेंटी एंड थर्टी। अब लीस्ट कॉमन मल्टीपल आप निकाल रहे हैं, एलसीएम निकाल रहे हैं डिवीजन मेथड से। अब ये वाला मेथड कैसे करते हैं कि जितने नंबर आपको गिवन हो उन सारे नंबर्स को आप हर स्टेप में जो है वो एक ही दफ़ा इकट्ठे जो है वो डिवाइड करते जाते हैं। जैसे ये मैंने टेन लिखा, ये ट्वेंटी और ये थर्टी। अब ये मैंने डिवीजन का साइन डाला। अब इसमें से सबसे पहले देखिए ये टेन आ रहा है, ये ट्वेंटी और ये थर्टी के इनमें से कौन सा नंबर सबसे छोटे नंबर से पे जो है वो डिवाइड हो रहा है। अब देखें ये टेन भी टू पे डिवाइड हो रहा है, ट्वेंटी भी टू पे डिवाइड हो जाएगा, थर्टी भी टू पे डिवाइड हो जाएगा। That's mean आप टू पे ही डिवाइड करोगे। कोई सा भी अगर एक नंबर भी टू पे डिवाइड हो रहा होगा तो आपने उसको टू पे ही डिवाइड करना होगा, ठीक है। It is not necessary कि क्या आप जो है वो तीनों नंबर आपके पास डिवाइड हो रहे हो एट अ टाइम। अगर एक नंबर भी एट अ टाइम किसी छोटे नंबर नंबर पे डिवाइड हो रहा है तो आपने उसको डिवाइड करना है। अब ये तीनों नंबर को सबसे पहले इकट्ठे लिखेंगे। अब टेन को डिवाइड करना है तो टू फाइव्स आर टेन। अब तीनों नंबर को इकट्ठा डिवाइड करना है क्योंकि वो तीनों डिवाइड हो रहे हैं। ट्वेंटी देखें तो two ones are two and zero. अब थर्टी देखें तो टू फिफ्टीन्स आर थर्टी। तीनों टू पे डिवाइड हो रहे थे इसलिए मैंने तीनों को डिवाइड कर दिया। अगर कोई एक नंबर टू पे डिवाइड ना हो रहा होता तो उसको मैंने ऐसे ही एज it is लिख देना था। अब मेरे पास नंबर आ गए हैं फाइव, टेन एंड फिफ्टीन। अब इसमें से देखिए नंबर फाइव भी टू पे डिवाइड नहीं होता, टेन जो है वो टू पे डिवाइड हो जाता है और फिफ्टीन भी टू पे डिवाइड नहीं होता, लेकिन टेन तो टू पे डिवाइड हो जाएगा ना। That's mean आप इसको टू पे ही पहले इसकी डिवीजन करोगे। डायरेक्ट आपने जो है वो ये नहीं देखना कि जो है वो ये तो फाइव पे हो रहा है, ये भी फाइव पे हो रहा है, तो ये जो है वो ये भी फाइव पे हो जाएगा, तो आपने इसको फाइव पे लेके जाना है। नो, सबसे जो है वो स्टेप बाय स्टेप आपने इसकी डिवीजन करनी है। ये फाइव एज it is क्योंकि ये डिवाइड नहीं हो रहा था टू पे, अब मैं टू पे डिवाइड करने लगी हूँ। ये टेन टू पे डिवाइड हो रहा था तो टू फाइव आर टेन, और ये फिफ्टीन भी टू पे डिवाइड नहीं हो रहा तो ये भी मैं एज it is लिख दूंगी। इस स्टेप में सिर्फ मेरे पास टेन डिवाइड हुआ। ओके, अब अगले स्टेप में देखिए फाइव आ गया, फाइव आ गया और फिफ्टीन आ गया। अब टू के बाद थ्री वाला नंबर आपने चेक करना है कि इन तीनों में से कोई नंबर थ्री पे डिवाइड तो नहीं हो रहा। अब ये वाला फाइव भी थ्री पे डिवाइड नहीं हो रहा, ये वाला फाइव भी नहीं हो रहा, ये फिफ्टीन आपके पास थ्री पे डिवाइड हो जाता है।
तो आप इस फिफ्टीन को ही पहले थ्री पे डिवाइड करेंगे। ये फाइव नहीं डिवाइड हो रहा एज it is, ये वाला फाइव भी एज it is, और ये थ्री फाइव्स आर फिफ्टीन आपने कर दिया, ठीक है। अब अगले नंबर देखें, ये फाइव है, ये भी फाइव है और ये भी फाइव है। अब तीनों नंबर फाइव पे डिवाइड हो जाएंगे, ठीक है। अब वो तीनों नंबर को आप फाइव पे डिवाइड कर दोगे, five ones are five, five ones are five, five ones are five. आपने उस टाइम तक डिवीजन करनी है जब तक उसका लास्ट नंबर वन ना आ जाए, ठीक है। अब लास्ट नंबर तीनों का वन आ गया। अब क्या करेंगे आप, अपने लीस्ट कॉमन मल्टीपल निकालना है। लीस्ट कॉमन मल्टीपल में ये जो साइड वाले फैक्टर्स आए हैं, नंबर्स आए हैं जिन्होंने इनको डिवाइड किया है, आप इन सब को आपस में क्या कर दोगे, मल्टीप्लाई कर देंगे। Two multiply two multiply three multiply five, ये आपने लिख दिया two multiply two multiply three multiply five, ठीक है। अब इन ज़रा सबको मल्टीप्लाई करें, टू टूज आर फोर, ठीक है, फोर थ्रीज आर ट्वेल्व, और ट्वेल्व को जब फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो twelve fives are sixty. Okay, repeat कर रही हूँ, two twos are four, four threes are twelve, okay, and twelve five jar क्या आ जाता है आपके पास, सिक्सटी आ जाता है। तो एलसीएम क्या आ जाएगा, डिवीजन मेथड से आपके पास <clears throat> sixty आ जाएगा। ओके, क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है आपके पास twenty five, thirty and fifty. तीनों नंबर्स को आपने एट अ टाइम जो है वो डिवीजन के लिए लिखा। अब सबसे पहले टू पे देखें कौन सा नंबर टू पे डिवाइड हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव, लास्ट पे देखें फाइव आ रहा है, इवन नंबर नहीं है, ट्वेंटी फाइव टू पे डिवाइड नहीं होगा। थर्टी लास्ट पे जीरो आ रहा है, that's mean ये टू पे डिवाइड हो जाएगा। ये फिफ्टी के लास्ट पे जीरो है, that's mean ये भी टू पे डिवाइड हो जाएगा। अब ये ट्वेंटी फाइव डिवाइड नहीं होता टू पे, मैंने एज it is लिख दिया। थर्टी को आपने जो है वो डिवाइड किया टू पे, तो ये ऐसे करके चेक कर लें, टू वंस are to और टू फाइव्स आर टेन, ठीक है। तो आंसर आपके पास क्या आ गया, फिफ्टीन। ओके, अब आगे फिफ्टी है, तो फिफ्टी जो मैंने आपको डायरेक्ट मेथड बताया बेशक उससे कर लें, ये फाइव बनता है तो टू टूज आर फोर, वहाँ से वन इसके साथ बन जाएगा तो ये टेन बन जाएगा, टू फाइव्स आर टेन। अब आगे नंबर आपके पास बन गए हैं twenty five, fifteen and twenty five. अब ट्वेंटी फाइव देखें, टू के बाद तीनों के लास्ट पे ऑड नंबर आ रहा है, ये that's mean तीनों टू पे तो डिवाइड नहीं होंगे। अब ज़रा थ्री पे चेक करें, ट्वेंटी फाइव थ्री पे नहीं होता, ठीक है, fifteen three five ज़ार फिफ्टीन डिवाइड हो जाता है, ट्वेंटी फाइव थ्री पे डिवाइड नहीं होता, लेकिन फिफ्टीन तो हो जाता है ना। आप इसको थ्री पे ही डिवाइड करोगे, ये ट्वेंटी फाइव एज it is लिख देंगे, थ्री फाइव आर फिफ्टीन और ये ट्वेंटी फाइव, ठीक है। नाउ अब ये ट्वेंटी फाइव आ गया, यहाँ पे फाइव आ गया और यहाँ पे क्या आ गया, ट्वेंटी फाइव आ गया। अब ये तीनों नंबर थ्री के बाद फोर आ रहा है तो ये फोर पे तीनों डिवाइड नहीं होते, ये तीनों फाइव पे डिवाइड होंगे। Five fives are twenty five, five ones are five और फाइव फाइव्स आर ट्वेंटी फाइव, ठीक है। अब फाइव वन और फाइव आ गया। अब ये वाला फाइव देखें, ये तो ऑलरेडी वन आ गया, और ये वाला फाइव, ये दोनों वन फाइव पे डिवाइड हो जाएंगे। Five ones are five, one और फाइव वंस आर फाइव। अब ये जो तीन नंबर आपके पास लास्ट पे, अब देखें लास्ट पे तीनों का वन वन आ गया, दैट्स मीन डिवीजन ख़त्म हो गई है। अब ये जो तीन चार नंबर्स आए थे जिन्होंने इनको डिवाइड किया है, इन सबको आपस में क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे। मल्टीप्लाई करें, two multiply three multiply five multiply five, two multiply three multiply five multiply five, ये आपने एलसीएम लिखा। मल्टीप्लाई करें, थ्री टूज आर सिक्स, ठीक है, और six fives are thirty, two threes are six, six fives are thirty and thirty fives are one fifty. वो आपका एलसीएम क्या आ गया आपके पास, वन फिफ्टी आ गया, ठीक है जी।